Hello traders, welcome back to your channel. So जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम डॉलर इंडेक्स, गोल्ड और सिल्वर के इंटरडे टारगेट्स आपको देते हैं। तो अगर हम आज के लिए बात करें तो देखिए यहाँ से हमने मार्क किया हुआ था एक डिसिसिव लेवल हमारा 103.143। हमने कहा था अगर ये ब्रेक होता है तो मार्केट अपसाइड का मूवमेंट लेगी, लेकिन अगर यहाँ से रिवर्सल लेती है तो हमारे पास सबसे पहले जो सपोर्ट मिलेगा वो ये ट्रेंड लाइन रहेगी। और आप देख सकते हैं एग्जैक्टली मार्केट ने यहाँ पर आकर हमें एक कैंडल दिया है जिसने इस पर एग्जैक्टली सपोर्ट लिया है। लेकिन इसको ब्रेक करते ही हमने कहा था फर्स्ट टारगेट रहेगा 102.897 जिसको मार्केट ने यहाँ हिट किया। उसके बाद सेल साइड के छोटे छोटे टारगेट्स थे। फर्स्ट नेक्स्ट टारगेट था हमारा 102.855 जिसपे मार्केट ने काफ़ी देर तक सपोर्ट फेस किया है। उसके बाद मार्केट फिर से नीचे गिरी और हमारा जो लास्ट टारगेट हमने आज के लिए सेट किया था वो मार्केट ने हिट किया है। तो अगर यहाँ पे आ, समझते हैं कि मूवमेंट किस तरह से आया है। देखिए मार्केट यहाँ से नीचे गिरी ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर आकर मार्केट ने नेगेटिव मूवमेंट फिर से शुरू किया। अभी नेगेटिविटी क्यों आई है? क्योंकि जो जीबीपी का जीडीपी का डाटा था वो जीबीपी के लिए स्ट्रॉन्ग आया, पॉजिटिव रहा और यूएस के लिए ऑब्वियसली बात है नेगेटिव रहेगा। तो यहाँ से मार्केट ने नीचे की तरफ का मूवमेंट लिया क्योंकि यहाँ से पॉजिटिव डाटा रहा है जीबीपी यूएसडी के लिए और नेगेटिव रहा डॉलर इंडेक्स के लिए। इसके बाद मार्केट ने 102.803 पर सपोर्ट लिया। रीजन बीइंग यहाँ पे देखिए पहले भी सपोर्ट रहा है, तो सपोर्ट की वजह से, इसी सपोर्ट की वजह से मार्केट ने फिर से यहाँ पर सपोर्ट लिया, मार्केट ने अपसाइड का मूवमेंट लिया। लेकिन मार्केट फिर से यहाँ पे गिरी है। साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे वाली कैंडल है, यानी कि छः बजे जो डाटा आया उसका इम्पैक्ट हमें यहाँ पे कैंडल्स पर देखने को मिल रहा है। छः बजे यूएस का पीपीआई का डाटा आया जो कि थोड़ा नेगेटिव रहा डॉलर इंडेक्स के लिए, इसीलिए यहाँ पे हमें कॉन्टिन्यूटी में रेड कैंडल्स देखने को मिली है। तो आज का ये जो मूवमेंट आया है यहाँ से यहाँ, उसके बाद पॉजिटिविटी, फिर यहाँ से नीचे की तरफ नेगेटिविटी, ये सारा का सारा जो मूवमेंट है ये डाटा की वजह से रहा है। ठीक है, तो अब हम ये लेवल्स मार्क जो हमने कर रखे हैं इनको इरेज कर देते हैं और Monday के लिए मार्किंग करते हैं। देखिए Monday को एज सच कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंपैक्टफुल डाटा नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ इंडिया का डाटा आ रहा है। तो इंडिया के करेंसी में, इंडिया के निफ्टी में, बैंक निफ्टी में, इंडिया के स्टॉक्स में हमें यहाँ पे अच्छे मूवमेंट्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अगर हम डॉलर इंडेक्स की बात करें या इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी ऐसा डाटा नहीं आ रहा है जो स्ट्रांगली हमें एक इम्पैक्टफुल ट्रेड दे सके। तो इसके लिए हमें छोटे ट्रेड्स पर ही प्रेफर करना होगा। हम ज़्यादा बड़े ट्रेड्स नहीं यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। तो अपसाइड के लिए जो हमारा डिसिसिव लेवल रहेगा 102.897 रहेगा और सेल साइड के लिए रहेगा 102.855 का लेवल। अगर मार्केट सेल साइड का ट्रेड जो है एक्टिवेट करती है, बियरिश कैंडल के साथ क्लोज देती है इस लेवल के नीचे, तो 102.803 फर्स्ट, 102.703 सेकंड और 102.619 थर्ड टारगेट रह सकता है। इसी के साथ अगर मार्केट बाई साइड का मूव लेती है और अपर लेवल तोड़ती है तो 102.999, इसको हम थोड़ा सा ड्रैग करके नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे क्योंकि देखिए यहाँ पे ये कैंडल्स मिस हो रही हैं, उसको ड्रैग करके थोड़ा सा नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे जहाँ पे मार्केट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्गली वैलिडेट कर रही है इस लेवल को, यहाँ पे भी ये कैंडल्स हिट कर रही हैं। तो 102.983 हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा, 103.055 नेक्स्ट, और उसके बाद ये जो लेवल है इसको भी हम ड्रा करके नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे ताकि ये जो कैंडल्स हैं इसको हिट करती हुई नजर आए।
103.132 ये हमारे लेवल्स रहेंगे बाई साइड के लिए। अब हम डिस्कस करते हैं कि गोल्ड में किस तरह का मूवमेंट आ सकता है। देखिए नेगेटिव हुआ अगर डॉलर इंडेक्स तो यहाँ पे गोल्ड पॉजिटिव रहा है। देख सकते हैं यहाँ से बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट होती है, यहाँ से सपोर्ट लेते हैं मार्केट ने कितना स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक लिया है, बहुत स्ट्रॉन्गली मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ी है। और हमने आपको बताया भी था कि मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रही है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। डे के चार्ट पे एक बार स्विच करते हैं। डे के चार्ट पे अगर हम नोटिस करें, एक बार ड्रॉइंग्स ऑफ करते हैं, हमने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी थी और हमने कहा था यहाँ से मार्केट सपोर्ट ले रही है, अब मार्केट ऊपर की तरफ जा सकती है। तो आप देख सकते हैं मार्केट कितना स्ट्रांगली ऊपर की तरफ गई है, सपोर्ट लेने के बाद मार्केट ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाय बैक लिया है। ठीक है, तो अभी हम वापस आवरली चार्ट पे स्विच करते हैं और यहाँ पे हम अपने मार्किंग करते हैं, लेवल्स देखते हैं। देखिए सारे टारगेट्स मार्केट ने हमारे टारगेट से भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली मार्केट ऊपर तक बढ़ चुकी है। तो अब हम Monday के लिए मार्क करते हैं। देखिए Monday के लिए अगर हम देखें तो मार्केट काफ़ी ऊपर तक जा चुकी है और यहाँ पर आकर मार्केट के पास स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी क्रिएट हो रखा है, लेकिन हाई पीक हमारा 2684 तक बना हुआ है, तो यहाँ तक पॉसिबिलिटी बनी हुई है जाने की। और अगर हम डे के चार्ट पे चलते हैं, ड्राइंग्स ऑफ करते हैं, डे के चार्ट पे चलते हैं, तो डे के चार्ट पे देखिए मार्केट काफ़ी ऊपर तक आ चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो लेवल है, ये जिस लेवल पर काम कर रही है मार्केट, इस लेवल पर बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएटेड है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएटेड, तो मार्केट हो सकता है यहाँ से नीचे की तरफ जाए। ठीक है, तो अब हम यहाँ के पे मार्क करते हैं, मार्किंग करते हैं, आवरली चार्ट पे स्विच करते हैं और टारगेट्स मार्क करते हैं इंट्राडे के लिए। एक ओवरव्यू मिल गया हमें कि डे के चार्ट पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएटेड है, तो हमें थोड़ा सा कॉशियसली प्लान करना है। बाई साइड पे अगर हम जाते हैं तो कॉशियसली जाएंगे। और अगर एक चीज़ और देखेंगे यहाँ पे, नोटिस कीजिएगा आप यहाँ पर देखिए प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं, वॉल्यूम नीचे गिर रही है, पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि मार्केट रेजिस्टेंस लेकर नीचे की तरफ गिर जाए। ठीक है, और अभी हमने देखा कि डे के चार्ट पे भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएटेड है, साथ में आवरली चार्ट पे यहाँ पे हमें नेगेटिविटी देखने को मिल रही है, तो मार्केट हो सकता है ईजिली नीचे गिर सकती है। ठीक है, तो नेगेटिव व्यू पॉइंट यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी हमें अपने मार्किंग करनी है सबसे पहले। जब तक हमारे लेवल्स ब्रेक नहीं होंगे तब तक हम ट्रेड में एंट्री नहीं लेंगे। तो 2664 एक हमारा बाई साइड का डिसिसिव लेवल रहेगा, सेल साइड का रहेगा 2658 का लेवल। बाकी सारे लेवल्स हम ग्रीन मार्क कर देंगे यहाँ पर। और इनकेस अगर मार्केट बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट करती है तो step-by-step हम मार्किंग करते हैं 2671, 2676। छोटे छोटे ट्रेड्स प्लान करेंगे, ज़्यादा देर मार्केट में सस्टेन नहीं करना है हमें Monday को, क्योंकि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाटा नहीं आ रहा है। 2682 ये हमारे बाई साइड के टारगेट्स रहेंगे। सेल साइड की अगर हम बात करते हैं तो फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा ब्रेक करते ही लोअर लेवल 2653, 2651, 2647 और 2644। ठीक है, लेकिन 2644 को भी अगर हम नोटिस करें, इससे एक और छोटा सा हमारे पास यहाँ पे रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखें। ठीक है, तो ये इसने हमारे लेवल को, हमारे जो टारगेट एरिया है उसको थोड़ा सा और छोटा कर, कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा कंसाइज हो गया है। पहले 2647 से 2644 का टारगेट था, लेकिन अभी 2647 से 2645 और उसके बाद 2644 का टारगेट हमें देखने को मिलेगा। तो ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए। इसके साथ ही हम बात करते हैं XAUUSD की। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आया है, सारा डाटा की वजह से आप देख रहे हैं कि सारा डाटा की वजह से आया है। और ये जो डाटा है ये हम आपको Telegram Channel पे अपडेट भी करते रहते हैं। तो अगर आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई चार्जेस नहीं है। आपको सिर्फ लिंक पर क्लिक करके Telegram Channel को ज्वाइन करना है ताकि हम टाइमली आप तक डाटा पहुँचा सकें, अपडेट्स पहुँचा सकें और उसके बेसिस पर अपने ट्रेड को प्लान कर सकें। तो लेवल्स हम यहाँ पर आपको टेक्निकल लेवल्स हम यहाँ पे देते हैं। फंडामेंटल्स के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, और वहाँ पे हम डाटा अपडेट भी पूरी कोशिश करते हैं आपके पास टाइमली डाटा पहुँचा सके ताकि आप टाइमली ट्रेड में एंट्री ले सकें। तो उसके बाद आ, आप परफेक्ट हो जाएंगे अपने ट्रेड्स के लिए, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन होगी, टेक्निकल भी और फंडामेंटल्स भी। आप बहुत ईजिली अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर सकते हैं और प्रॉफिट में बुकिंग कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें Monday के लिए लेवल्स के लिए XAUUSD के लिए, तो सबसे पहले हम ये मार्किंग्स इरेज कर लेते हैं, डे के चार्ट पे चलते हैं, ड्राइंग्स ऑफ करते हैं और यहाँ पे देखेंगे, देखिए यहाँ पे एग्जैक्टली यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ है और अभी मार्केट थोड़ा सा ऊपर जा चुकी है। लेकिन अभी अगर हम आवरली चार्ट पे चलें तो आवरली चार्ट पे देखिए प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं और यहाँ से वॉल्यूम नीचे गिर रही है, यानी कि नेगेटिविटी बनती हुई नजर आ रही है। डे के चार्ट पे रेजिस्टेंस क्रिएटेड है, आवरली चार्ट पे डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है, मार्केट नीचे जा सकती है। तो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है कि अब XAUUSD नीचे की तरफ गिर सकता है। ठीक है, तो अभी अगर हम बात करें मार्किंग की तो ड्राइंग्स ऑन करेंगे और डिसेसिव लेवल मार्क करेंगे। अपसाइड के लिए हमारा डिसेसिव लेवल रहेगा 31.61 का लेवल। ये अगर मार्केट ब्रेक करती है तो 31.66, 31.76, 31.83 ये हमारे रहेंगे लेवल बाई साइड के टारगेट्स। और इनकेस मार्केट हमारे इसी डिसेसिव लेवल से नीचे की तरफ बेरिश कैंडल देती है, स्ट्रॉन्ग बेरिश मतलब विक छोटी और बॉडी स्ट्रक्चर बड़ा, ऐसी कैंडल देती है तो हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा 31.47, 31.39, 31.29 और 31.19। ये रहेंगे हमारे सेल साइड के टारगेट्स, इनको आप मार्क कर लीजिए। साथ ही बात करते हैं सिल्वर की। सिल्वर में भी देखिए डाइवर्जेंस यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। हमारे बाई साइड के सभी टारगेट्स मार्केट हिट करते गई है, वन बाय वन सभी टारगेट्स हिट किए हैं, इसके बावजूद भी और भी ज़्यादा मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ी है। तो अब हमें Monday के लिए मार्किंग करनी है। सबसे पहले जो ब्लैक लाइन्स है इसको हम ग्रीन में कन्वर्ट कर देंगे।
ठीक है, अब हमें मार्किंग करनी है। सेल साइड का जो डिसिसिव लेवल रहेगा वो रहेगा ninety one six seventy seven, buy side का रहेगा ninety one nine ninety one. Sell side का अगर ट्रेड एक्टिवेट होता है तो ninety one thousand eight two eighty three, ninety thousand nine forty eight, ninety thousand six one four हमारा टारगेट रहेगा सेल साइड के लिए। बाई साइड के लिए अगर हम बात करते हैं तो ninety two thousand three ten, ninety two thousand five eleven, ninety two thousand eight forty three और ninety three thousand one eighty seven ये रहेंगे हमारे बाई साइड के टारगेट्स। तो इनको आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पर और छोटे ट्रेड्स में एंट्री लीजिएगा, छोटे ट्रेड्स में प्रेफर कीजिएगा एंट्री लेने के लिए, क्योंकि कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाटा नहीं आ रहा है हमारे पास। और टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और अगर आपने ट्रेडिंग शुरू नहीं करी है तो आप एक्सनेस पे अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एक्सनेस का भी अकाउंट ओपनिंग का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने ऐड कर दिया है। और अकाउंट किस तरह से ओपन करना है, किस तरह से फंड्स ऐड विड्रॉ करने हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको एंड स्क्रीन पर दी हुई हमारी वीडियोस में मिल जाएगी। तो बहुत ईजी होगा आपके लिए अकाउंट ओपन करना, ट्रेड में एंट्री लेना, फंड्स ऐड और विड्रॉ करना, अगर आप हमारी वीडियोस को देखकर step-by-step उनको फॉलो करेंगे और अपने अकाउंट को ओपन करेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम प्रॉफिट्स अर्न कीजिए। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.